Good morning students, ये EVS के पार्ट वन क्वेश्चंस हैं, MCQS questions। मैं MCQS questions इसलिए करा रही हूँ क्योंकि पेपर में इसी टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। ऑनलाइन पेपर होगा आपका सितंबर में ही 15 के बाद, और ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, इसीलिए ध्यान से इस video को last तक देखना। और सबसे पहली बात, जो बच्चे कमेंट करके नहीं बताते हैं, क्वेश्चन मैं छोड़ती हूँ उसका आंसर बताने के लिए कमेंट करके आप बताया करो। सिर्फ दो ही बच्चे हैं जो बताते हैं और नहीं बताते, तो आप कमेंट करके नहीं बताओगे मुझे पता कैसे चलेगा कि आप video last तक देख रहे हो। इसे notebook में भी लिखना है, ठीक है। और video को like, share और subscribe भी करना है। चलो शुरू करते हैं। I live with my, आप किसके साथ रहते हो घर में? फैमिली के साथ, classmate के साथ, फ्रेंड्स के साथ या फिर नन ऑफ दिस। किसके साथ रहते हो? फैमिली के साथ। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, फैमिली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई सी विद माई, किससे देखते हो आप? आई ईयर से, हैंड से, आईज से या नोज से? किससे देखते हो? आईज से। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, I walk to school with my school. School आप किससे जाते हो? हैंड से, लेग से, ईयर से या फिर टंग से? ऑप्शन सी सही हो जाएगा, लेग से। We all stay with our, आप किसके साथ रहते हो? नेबर के साथ, फैमिली के साथ, टीचर्स के साथ, नन के साथ। ये फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन ही है, पर इसका आंसर सेम है, बस क्वेश्चन चेंज है। तो इसका आंसर आपको बताना क्या होगा। नेक्स्ट है, a family with four member is a dash family. एक परिवार जिसमें चार ही मेंबर होते हैं वो कौन सी फैमिली है बताओ? बिग फैमिली होती है, वेरी बिग होती है, स्मॉल होती है या कोई भी नहीं होती? नॉन मीन्स कोई भी नहीं, इन चारों में से कोई भी नहीं। बताओ कौन सा? ऑप्शन बी हो जाएगा, जिस फैमिली में फोर ही मेंबर होते हैं उसे स्मॉल फैमिली कहते हैं। The sun rises in the, option question number six, सूरज कौन सी दिशा में उगता है ये सबको पता होगा, कौन सी दिशा में सूरज उगता है, तो इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है, ये मैं छोड़ रही हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the room where we sleep is called. वो रूम जहाँ हम सोते हैं उसे क्या कहते हैं? बेडरूम, बाथरूम, डाइनिंग रूम या फिर नॉन। क्या कहते हैं? बेडरूम। बेडरूम में ही सोते हैं। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the room where we sit together to eat is called a. एक साथ बैठ के हम जिस रूम में खाते हैं उसे क्या कहते हैं? कौन सा रूम कहते हैं? Dining room, kitchen, living room या फिर ऑल ऑफ दीज या फिर तीनों कहते हैं। तो क्या कहते हैं? Dining room. डाइनिंग रूम में हम एक साथ बैठ के खाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the room where we entertain our guest is called. जहां हम गेस्ट का इंटरटेनमेंट कराते हैं, जहां गेस्ट आकर बैठते हैं, उस रूम को हम कौन सा रूम कहते हैं? Living room, bedroom, kitchen या फिर non. Living room option A सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है I live in अ, कहाँ रहते हो आप? फ्लैट में, बंगलो में, स्मॉल हाउस में या फिर टेंट में? ये भी क्वेश्चन मैं छोड़ देती हूँ, आपको इसको आंसर बताना है। फ्लैट में रहते हो, बंगलो में रहते हो, स्मॉल हाउस में रहते हो या फिर टेंट में रहते हो, ठीक है। इसका आंसर आपको कमेंट करके बता।